फरवरी महिना स्मार्टफोन लांजिंग का एक नया महिना होने वाला है इस महिने कुछ नया होने वाला है पक्का इस महिने सैमसंग के तरप से गेलक्सी S सीरीज लाइनप देखने को आपको मिलने वाला है LG, सूनी, वीवो, ओपो और साउमी भी यहाँ पर अपना डम खम दिखाने वाले हैं वीडियो पर आगे बढ़िए से पहले मैं आपको एक बात जरूरू बता देता हूँ कि अगर आपने मेरे चैनल को भी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज वूस रेड बटन को ग्रे कर दीजिए और जो नोटिफिकेशन बेले उसको भी अन कर दीजिए और आल नोट क्योंकि मैं फालत्यों कि वीडियो तो बनाता नहीं हूँ टेक वीडियो से रहती है सिंपल साधी आपका भी वाला होगा मेरा भी वाला होगा जहां तक आप लोगों में से कई लोग यह जानते होंगे कि एम्यों से 2020-2024 फैबरी को स्टार्ट हो रहा है और 27 तक चलने वाला है और रेडिमी के जैसे यह भी अभी एक इंडिपेंडेंट ब्रांड बन चुका है साउमी से बिछड कर आप लोग सभी सुझ रहे हो मैं पोको एक्स्टू की बात कर रहा हूं जो की इंडिया में 4 फैबरुरी को लॉंच होने वाला है और हो सकता है कि रेडिमी नोट 8 प् गश्री मार्केट में उतारा जा रहा है जो जो इसक्रीन का रिफ्रेश रेट होने वाला है वह 120 हर्ट का होने वाला है कुछ लिकविट कूलीं सिस्टम यूज किये जाएंगे जो कि गेमिंग स्मार्ट पून में अक्सर यूज किये जाते है और उसके अलावा जो चीप 765 G होने वाला है इसका एक ओर टीजर आया था जिसमें स्मार्ट फोन के बारे में थोड़ी सी इंफर्मेशन दी गई थी वह सिस्टी फोर MP रियर कैमरा होनी की बात की गई थी जो में सेंसर होता है वह होने वाला है सोनी IMX 686 सेंसर कुछ स्पेसिफिकेशन जैसे के रियर मांटेट फिंगर्पिंट सेंसर टाइप सी पोल्ट और 3.5 एम आडियो जैक यहां पर आपको मिल जाएगा और फोन को आप क्लोसी ओली फ्लिप कार्ट पे वाय कर सकोगे जब यह अविलेबल हो जाएगा तो फिलाल अविलेबल हुआ नहीं है फॉर्थ फैबरुवरी तक आपको वेट करना पड़ेगा और उसके बाद में कब अविलेबिलेटी होती है स्मार्पोन की एक रिपोर्ट के साब से ओप वाली है कि यह वर्ड का पहला ऐसाप होनोंगा जिसमें आपको 44 MP वाला सेल्फी सूटर देखने को मिलने वाला है सूटर वह वाला नहीं कैमरा वाला सूटर जो पंच होल डिस्पले है उसकी बाहर यहां पर फिर से आने वाली है जो चाइना में वेरेंट लांच हुआ था उसके इसाप से इसमें आपको 6.5 इंचेस वाल एक फूल HD प्लस OLED डिस्पले देखने को मिलने वाली है और जो इस रिफ्रेस्ट मिलेगा आपको 90 हर्ट का मिलेगा HDR 10 प्लस का सपोर्ट होगा और Qualcomm Snapdragon 765G चिपसेट यहां पर भी होगा जैसे ही Qualcomm नहे चिपसेट लांच करती है तो कोई ना कोई स्मार्टफून कंपनी उसको फटाक से पकड़ लेती है 48MP Quad Camera Setup मिल जाएगा साथ में 4025 mAh वाली बैटरी देखने को मिल जाएगी जो की वोक 4.0 30W Fast Charging को सपोर्ट करेगी सबसे इंटरस्टिंग बात यहां पर Android 10 Best Colorways 7 आपको यहां पर देखने को मिलेगा प्रीवियसली ऐसे बहुत सारे सब ब्रांट से जिनों ने अपने में ब्रांट को छोड दिया और इंडेपेंडेट होके एक इंडेपेंडेट ब्रांट बन गए वा विवो का सब ब्रांड था iqoo वह भी अभी इंडेपेंडेड ब्रांट बन चुका है और इंडिया में February क को अपने एक नई स्मार्टफोन के साथ में डेब्यू कर रहा है इस स्मार्टफोन का जो में एंट्रेक्शन है वह यह है कि इसमें आपको कौलकॉम स्नैपड्रेगन 865 चिपसेट देखने को मिलेगी जो कि एक लेटेस्ट चिपसेट है मतलब यह इंडिया का पहला 5G टेक्नलोजी की साथ में आएगा सैमसंग ने अपने गैलक्सी M सिर्ज को आगे बढ़ते हुए यह डिसीजन लिया है कि गैलक्सी M सिर्ज के स्मार्टफोन फिर से इंडिया में अपनी दस्तक देने वाले है फेबरुवरी महिने में यहां पर तीन हैंड्सेट आपको देखने को मिलेगे और 48MP Quad Rear Camera आपको मिलेगा इसमें अभी रिजेंटली इसको Wi-Fi सर्टिफाइड किया गया है गैलक्सी M 21 में आपको यहां पर Exynos 9610 या फिर 96001 चिपसेट दोने में से कोई भी देखने को मिल जाएगा और ट्रिपल रियर केमरा यहां पर आपको मिलेगा M 11 की जो डीटेल से वो फिला हाल अन्नोन है लेकिन फिर भी हम लोग यह कह सकते है कि इसमें आपको Android 10 देखने को मिलेगा मोटो की तरब से इंडिया में मोटो रेजर 2019 के रेजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके है लेकिन कमपनिया भी यह साब साब बता नहीं पा रहे है कि इसकी लाउंचिंग कब है लेकिन यहां पर चांसेस पूरे है कि यह फेबरोवरी में लाउंच हो जाएगा नवंबर में मोटो ने अपने स्मार्टफोन को अन्वेल किया था मोटो के तरब से यह एक फोल्डेबल स्मार्टफोन है जिसमें आपको कौलकम स्नेप्रगन 710 एसोसी देखने को मिलेगा साथ में जो बैटरी वो काफी कम है 2510 मिली एमपेर आउर वाली है जो नॉन फोल्डेबल स्टेट होगा उसमें आपको 6.2 इंचेस वाली एक प्राइमरी डिस्पले देखने को मिल जाएगी जो की नॉच वाली होगी पंच होल डिस्पले के जमाने में एनिवस 5MP का सेल्फी केमरा है और एक 16MP वाला रियर केमरा देखने को मिलेगा Android 9 Pie आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा इंस्टेंड आप Android 10 इसका जो प्राइज है वो इस स्पेसिफिकेशन की हिसाप से काफी जादा है जादा मतलब बहुती जादा है आज में Google News पर जो निउस थी टेक निउस वो बस स्वाइप करी रहा था तो वैसे ही एक निउस मेरे हाथ लगी जो कि यह थी तो यहाँ पर Realme C3 की बारे में मैं बात कर रहा हूं हां जी Realme की तरप से जो नया स्मार्टफोन आने वाला है अपकमिंग जो की एक बजट रंज होगा वो होगा Realme C3 लास्ट यर Realme ने लॉंच किया था Realme C2 जिसमें आपको एक इंटरी लेवल फीचर देखने को मिल जाएंगे रिसेंटली Realme C3 सिंगापूर एजेंसी से सर्टिफाइड हुआ है मतलब कंफर्म है कि एडिया में इस महिने Realme C3 लॉंच होगा जो फोन की स्पेसिफिकेशन से वो अभी भी unknown पड़े हो है लेकिन हम लोग यह आसा कर सकते कि आपको इसमें एक नौच तो जरूर देखने को मिल जाएगा और दूसरे इंटरस्टिंग चीज यह है कि Realme C3 Realme के तरफ से ऐसा पहला फोन होगा जिसमें आपको Realme UI बेस्ट Android 10 देखने को मिलेगा अब बजाओ ताली तो गाइस यह थे कुछ ऐसे स्मार्टफोन जो कि इंडिया में February महिने में लाउंच होगे इसके अलावा February महिने में ग्लोबली भी बहुत सारे स्मार्टफोन आ रहे हैं लेकिन हमको उससे कोई मतलब नहीं है तो गाइस इस वीडियो में फिलाल इतना ही आप पर अगली वीडियो में हम लोग बात करेंगे तो फिलाल बाए